और मैं आम अंत्रित करना चाहूंगा वनमाली स्रीजन पीठ के राश्ट्री ये अध्यक्ष विश्वरं के निरेशक प्रख्यात कवी कथाकार स्री संतोष चौवेजी से कि आप आएं और आपके प्रति अठित्यों के प्रति सबका स्वागत करते हुए वनमाली स्रीजन आज के इस दस्वें वनमाली कथा सम्मान के आउसर पर मैं मंच पर मेरे साथ उपस्थित हम सब के अग्रज प्रख्यात आलोचक डॉक्तर दरंजे वर्मा जिन्हें इस बार का कथा शीर्श सम्मान दिया जाने वाला है उनी के साथ वनमाली कथा सम्मान से पूर में सम्मानित देश की अप्तियंत महतुपूर्ण कथाकार ममता कालिया जी जो हमारे पहले भी आ चुकी है विशुद्धाले में भी आ चुकी है उनका बहुत स्वागत करता हूं और बहुत ही महतुपूर्ण एक और अतिती हमारे हाँ है गितानजली श्री जी आप सभी जो बुकर अवाइट के बारे में जानते हैं बुकर पुर्सकार के बारे में जानते हैं आपको यह जानके बहुत ही शुखद अनुभूती होगी कि गितानजली के उपन्यास को इस बार बुकर के लिए शौटलिस्क किया गया है और यह हम सब के लिए बहुत ही गौरव का विशह है, क्योंकि हिंदी में ये पहली बार हो रहा है, कि हिंदी के एक कथाकार उपरन्यासकार को प्रख्छात प्रतिष्टित बुकर अवाट के लिए भी शॉट्लिस किया गया है, और क्योंकि वो वनमाली के थाम्मान के लिए यहां पधारी हैं, तो हमारी अनुबुती दुगनी गौरव की हो जाती है. मैं अन्य सभीप महतवपूर्ण अतितियों, डॉक्टर अनिल जोशी, जो केंडरी इंडिस संस्तान के उपाध्यक्ष हैं, और मैं भी उनके साथ उनके बूर्ड में कुछ-कुछ काम करता हूं, श्री लीलादर मंदलूई, जो देश के प्रख्यात कभी हैं और विश्वरंग के सान इदेशक हैं, मुकेश वर्मा जी जो जिनसे आप सब परिचित हैं और हमारे एडवाइदर भी हैं, भूपाल के वनमारी सजन केंडि के अध्यक्ष हैं, डॉक्टर विनीता चौबे जो इलेक्ट्रोनिकी के संपाधक हैं, श्री शुगदेव प्रसाज जी जिन्होंन विज्यांग पे केंडित कहानियों को संग्रहीत किया है, छे खंडों में ये हैं, अभी आप देखेंगे कि वो कितना महतुपुन काम उन्होंने किया है, सभी सम्मानित कथाकारों को रशनाकारों को जिनमें आध्यनी दिवय माथुर जी शामिल हैं, बहुत अच्छी कथाक हैं, लंडन में हैं, वहां पर हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए वातायन नाम का एक संगठन लगबग 20-30 सालों से, लंबे समय से चला रही है, और अपने विश्वनंग में भी आई थी, और इनके साथ और भी प्रवासी भार्ती कथाकार थे, सुशंबेदी थी, तेजि पाल के ही हैं, लेकिन नेशनल छवी रखते हैं, उन्होंने रशना समय नामक एक बहुत अच्छी पत्रिका के संबादन किया है, जिसमें बहुत सारे विदेशी लेकों का अनुवाद किया गया है, हरी खुद बहुत अच्छे कथाकार हैं और अभी भी नया नया उपन्यास उनका आया है, उनका भी हम बहुत स्वागत करते हैं, साथ में एक ऐसा व्यक्ति है, जिसका नाम चंदन पांडे है, जिसने युवा कथाकारों का एक बहुत ही नई दमीन तोड़ी है, और जिसने कहानियां वो लिखते हैं, अपने आप में प्रतिमान होती हैं, हाल में वनम जाए जाएं, और एक बहुत बड़ा व्यक्तित्व जो हिंदी में विज्ञान लेखन, विज्ञान संचारक का काम करता है, आपको याद होगा कि जब विश्विद्याले में हमने पहला सुपरनोवा का रहस्य विज्ञान कथाओं को रिलीस किया था, तब देविंद मेवा को राश्ट्री पुरुसकार मिल चुके हैं, केंड़ी हिंदी संस्तान का पुरुसकार मिला है और पुरुसकारों से वह बहुत ऊपर उड़ गए हैं, उनके पास बहुत सारा कहने करने के लिए है, तो देविंद मेवारी आज हमारे बीच में हैं, उनका भी स्वागत किया फिर एक और महतुपूर्ण व्यक्ति जिसने की इस पिछली शताबदी की धलान में और नई शताबदी के समय में एक बहुत महतुपूर्ण पत्रिका को समाले रखा और कम संसादनों से समाले रखा, ऐसे संपादक हरी नायन जी हमारे बीच में है, कतादेश पत्रिका के लि अपने विष्धियाले में अलोषणा सत्रों में आते रहे हैं, युवा तो है मैं कहूँगा कि युवा ही है, तो युवा अलोचक वेवा सिंग हमारे बीच में है, इस बीच में मित्रों युवा अलोचकों के एक बहुत नई पीडी खड़ी हुई है हमारे देश में, और को सब बहुत महत्पूर्ण काम कर रहे हैं, यह जो पोस्त मॉडनिजम है और उसके बाद का जो पोस्त मार्क्सिजम थाट प्रोसेस है, उसमें कई नई लोग शामिल हुए है और वैवा सिंग उसमें से इंपॉर्ण डिली विष्धियाले में पढ़ाते हैं, हमारे मित्र ब 12 खंडों में संकलित किया है, और बच्चों के लिए सोची हम लोग क्या काम करते हैं, हमारा पूरा सहाई तेसमें उसका फूकस वरिष्टों की तरफ और एडल्स की तरफ रहता है, तो बल्राम ने अपनी संविधना के साथ देश के पिछले 50-60 वर्षों के महतुपूर्ण बालकवियों को संगरीथ किया है, उसको जल्दी ही हम आपके सामने लाएंगे, बल्राम हमारे बीच में है, उनका भी स्वागत बहुत। और युवा कताकार और मनमाली के संपादक कॉनाल सिंग, ये भी हमारे बीच में है, ये आप प्रोगाम कंड़ट कर रहे हैं, और बीच-बीच में हम सब के मजे भी लेते हैं, तो इसके लिए उनका बहुत स्वागत है। एक बार ये सभी अतीतियों के लिए आप बहुत जवर्दस तालियां बजाएगे। दोस्तों, ये एक ऐसा अवसर है, जो हमारी संस्था में दो वर्षों में एक बार आता है, और सामने भी ऐसे बहुत सारे लोग बैठे हैं, ये जो तालियां आपने बजाई थी, ये उन लोगों के लिए भी थी, डॉक्टर ननकिश्वर आचार साहित अकेडमी से सम्मानित हैं, और विश्वरंग में आये थे, बोलने के लिए गांधी पर बहुत अच्छा काम उनका है, सामने है, जेते इन शिवास्तों अगनू में हैं, और बहुत अच्छे कवी हैं, प्रीदर्शन सामने बैठे हुए हैं, तो उनका भी बहुत स्वागत है, और बहुत शशांग हमारे गहरे मित्र कथाकार हैं, उनकी किताब पर अभी भी मैंने भूमिका लिखी है, बहुत अच्छा काम उनके किया, तो इस सब लोह के लिए भी हम लोग एक बार ताली बजाएं, इन तब का भी बहुत बारे हैं. मित्रों, बहुत जल्दी से मैं वनमाली, स्राजन पीट की करतियों के बारे में और वनमालीי गता सममान के बारे में, और आज हम कहां खड़ے हैं और कैसे खड़े हैं, इसके बारे में दो-तीन बातें आपके सामने रखता हूं. वनमाली, स्राजन पीट कि स्थापना तो 93 में हुई थी और मैं इसके पहले कि इस बात को भूल जाओं इस कारेक्टर्म के आयोजकों जिसमें हमारे पांचों विश्विद्याले शामिल है रविन्ना टेगोर विश्विद्याले सीवी नामन विश्विद्याले जो विलासपुर और वैशाली और खंडवा में है और आईसेक विश्विद्याले जो हजारी बाग में है उनका शुरू में ही आभार पगट करता हूँ क्योंकि वो लगातार इस पूरे साहितिक कर्म में हमारे साथ खड़े है और खूब मदद करते हैं सिद्दार पीछे बैठे हैं बोरा मान जाएंगे इसलिए आईसेक का भी एक बार आईसेक नेटवर्क का भी बहुत आभार पगट करता हूँ क्योंकि यह सारे विश्विद्यालों के आधार में आईसेक नेटवर्क है जो हिंदी में काम करता था हिंदी में कंप्यूटर पर पहली किताब उसने प्रकाशित की और ये पूरा नेटवर्ग हिंदी और भारती भाषाओं का नेटवर्ग मैं अनिल जी को बताना चाहता हूँ कि ये सारा जो हमारा नेटवर्ग और विश्युद्याले हैं उसके मूल आधार में हिंदी भाषा है और भारती भाषा हैं और उनमें बराबरी का रिष्टा है और इन भाषाओं के आधार पर ही हमारे अपथन-पाथन, टेक्नीक, तक्नीक और विज्ञान की पढ़ाई लिखाई करने की कोशिश रहती है। मैं बताना भूल गया था कि अनिल जी ने अभी प्रदान मंत्री जी के निर्तवत में शिक्षा मंत्री के निर्तवत में देश में उच्छ शिक्षा में हिंदी का बड़ा काम किया है और अब मेडिसिन में भी और टेक्नलॉजी में भी और इंजिनिंग में भी और मुझे भी क बाता हूं मित्रों, 93 में, 92 के आसपास, स्रजन पीट का गठन यहां हुआ था, जैसा कि बताया गया शुरू में, जगनार प्रसाद 24 वनमादी जो खंडवा के थे, और बड़े आदर शिक्षक माने जाते थे, आज भी उनके कई चात्र यहां आए हैं, दादा शिशिर मुकरजी यहां पर हैं, शरद जैन यहां पर हैं, शहदाद कुरेशी यहां पर हैं, तो उनको अभी भी बहुत सम्मान से पूरे देश में याद किया जाता है, और बाद में जब मेरा परिचे हुआ, तो मुझे मालूम पढ़ा कि वो उतने ही अच्छे कथाकार भी थे, और उनकी कथाकार होने की एक अलग छवी थी, तो निबनकार भी थे, और परसाई के बहुत पहले, उनने बड़े चुटेले वेंग निबन लिखे हैं, और यह जो डायलॉग का जो तरीका परसाई के बीच में है, समबात का जो तरीका है, उसका प्रयोग असर में वनमाली ने फॉर्टीज में करना शुरू कर दिया था, तो उनका भी सारी सामगरी बहाल आई गई और उनको बहुत सम्मान के साथ हम सब याद करते हैं, स्ट्रजन पीठ छे जगों पर इस्तापित है, खंडवा में है, भोपाल में है, दिल्ली में है, हजारी बाग में है, बिलासपुर में है, और हमारा जो अन्य विश्युद्याला है, उन जगों पर भी वो है. इन सब जगों से शरच जैन, लीलादर मनलोई, मुकेश वर्मा जी, मनोहर बाथम, ये सारे लोग अध्यक्ष हैं और वहां से इसमें आये हुए हैं. एक सो पचास से ज्यादा ग्रासरूट लेवल केंद्र भी हम चलाते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि पुस्तकों को और साहित को लोगों तक जाने की बहुत बड़ी आवश्यक्ता है, पुस्तक यात्राएं निकालते हैं, लोगों तक जाते हैं, और किताबों को संवर्दित, संरक्षित उनको खोज करने की कोशिश करते हैं, और नए काम करने की कोशिश करते हैं. शुडवात में तो सम्मान समारो के आधार पर सूचा गया था, और शशांग के बैठे हैं, ये पहले वनमाली किता सम्मान विजेता हैं, नाइंटी थ्री में, जिसमें राजयन जो आये थे और मारकंडे आये थे और दूदना सिंह आये थे और सारे बड़े लोग, बड़े कथाकार, बड़े सहाहितिकार, बड़े कभी अपने अवनमाली किता सम्मान में आते रहें, सम्मान करते करते हैं, हम लोगों ने संगोष्टियां शुरू की और लग भग अब तक दोसों से ज्यादा संगुष्टियां सारे बड़े रचनाकारों को शामिल करते हुए की गई हैं। तर्ण अफ दे सेंचुरी जब ये बात, जब द्रश्य ने हमारे ऊपर हावी होना शुरू किया, तो हमें लगा कि हमें अंतरविधाई काम भी बहुत सारे करने चाहिए। दिविंदराज अंकुर अब आने वाले हैं, कल पर सो रहेंगे। कहानियों के मंचन पर एक बहुत महतुपून काम वनमाली सजन पीट ने किया है। बहुत सारी कहानियों का मंचन हमने किया है। और उसके भीतर जो नुवांसेज हैं, उसके भीतर जो डिबेट हैं, वो वनमाली सजन पीट ने लगातार बनाय रखा है। अब एक विधा की तरह कहानी मंचन शामिल भी है। कवितायात्रा की भी याद करना चाहूंगा, कवितायात्रा एक ऐसा काम था, जो अगे से लेकर और आधुनिक समय तक कविता कवियों तक आती थी। और उसका जो मंचन किया गया लगबग देश में 20 से ज्यादा शोध हो चुके हैं, और लगबग इसी संख्या में सारे लोग आते हैं, कविताया अप्रिशियेट करते हैं, नई कविताया में जो ले और चंद की तलाश है, उसको अप्रिशियेट करते हैं, और यह मानते हैं कि अगर उसको इस तरह प्रस्तुत किया जाए, तो कविताएं याद भी रहेंगी. तो कविताएं हैं, इसके अलावा लोग के चंद को भी, तो होलियों पर एक बड़ा काम हमने किया है, आप लोग उसे देखते रहते हैं, हर सार एक शो होता है, तो लगबाग ब्रज शेत्र की, धाई सो होलियां हमने इकटी की, उसमें जो क्लासिकल एलिमेंट है, उसको बाहर निकाला, और फिर उसको बेले के फॉर्म में प्रस्तुत भी किया, अब वो बहुत क्लासिकल शो बन गया है, बोबाल में उसके दस से जादा शोज हो चुके हैं, और हर बार इतनी ही संख्या में लोग उसे देखते हैं, अप्रिशियेट करते हैं। मैंने पुस्तक जात्रा के दिख्र किया, पिछली बार बड़े संख्या में पुस्तक जात्रा हैं निकाली गई थी, हमने एक परिवर्तन जो बीच में किया, ने किया पहले वर्नमारी Sgt. Iyaर्ण Peet एक independent संस्था थी, लेकिन विश्वयद्याने के बलने के बाद, सारे विश्वयद्यानों में Sgt. Peet को संबद्य किया गया है, तो अब उसकी संबद्यता हर विश्वयद्याने के साथ है। और जब हम बड़ा काम करते हैं, तो विश्वध्याले उसमें मदद करते हैं. ये पुस्वध्यात्राएं इन विश्वध्यालें के अराउंड लगबग दस-दस जिलो में निकाली गई थी. और देखें, ये भी बहुत मिथिकल बात है, कि KITABे नहीं खरीद रहे हैं. लोग वास्तों में KITABे खरीद रहे हैं, «KITABे तो महां तक जाई नहीं नहीं हैं》 प्रकाशक लोग पता नहीं ले जाते हैं, लेकिन जदि आप गाउमें जाते हैं तो बच्चे कितABें खरीदे. विज्ञान के किदाबें विशेशकर खरीते हैं, ग्यान के किदाबें खरीते हैं, चोड़ी पुस्सकाएं खरीत थे, तो किताबों को बहार निकलना पड़ेगा, लेखा को बहार निकलना पड़ेगा ऐसा हमें लगता है, और पुस्तक यात्रा ने ये काम करके दिखाया था, अब हमने, यहां बहुत लोग बैठे हैं, जहां पुस्तक यात्रा हैं पहुंची भी थी, और इस समय में जब बहुत सारी हिंदी की पत्रिकाह बंद हो रही हैं, हमने ये तैय किया कि हम पत्रिकाह निकालना शुरू और एक नई पत्रिकाह बनमाली के नाम से निकाली गई है, उसके तीन अंग निकले हैं और सभी में बहुत अप्रेसियेशन हम लोगों को मिला है, तो कुछ इस्तरा के काम हैं, प्रकाशन हैं, पुस्तक यात्रा हैं, संगोश्चियां हैं, और ये सारा डॉकुमेंटेशन, अभी पिछले बार जब अलपना मिश्राई थी और कुछ और लोग भी थे, तो हमने आख्यान का अंत्रिक संकट और कहानी स्वपन और यतात के नाम से, ये तीस वर्षों की कतायात्रा जो की ट्रांडिशन का पीरिड है, जो की समाजवात के गिर जाने के बाद, तीस तोचना पर दो बड़ी कितावे निकाली गई हैं और वो डॉक्मेंटेशन है, इस पूरे पीरिड का, जो संगोष्टिया हम करते हैं, वन्माली के सामान के साथ में, उस सब का वास्तव, उसमें आपको राजन ज्यादव से लेके लेटेस्ट राहूल सिंग और वेब सिंग तक के काम मिल जाएगा, और फिर वो यह नहीं कह सकते हैं कि उनने यह नहीं कहा था, इस तरह का डाकुमेंटेशन हमने, उसमें किया है. मैं कुछ दस्तावेजों का जिक्र करके अपनी बास समाप्त करूँगा, 2015 तक आते आते, जबकि एक तरह से वैचारिक आधार बदल रहे थे, जब नई स्रदाप्टी हो रही थी और टक्नीक सामने आ गई थी, तो हमने यह सोचा कि हमें परंपरा की एक बार पुना खोज कर करफ निकलना चाहिए, और सबसे पहले लाकुमेंट कथा मद्रबदेश के फॉर्म में, जो मद्रबदेश और चटिवगार और यह जो रिखाएं खीची कहिए यह यह वी विकार हैं, हमें मद्रबदेश चटिवगार एक ही राज्य है, और उसकी परंपरा भी एक ही है, और उसके भीतर कथाकार भी एक ही है, उनके आदार और जमीन भी एक ही है, तो हमने ये जो कथा मद्बदेश निकाला, वो छे खंडों में है, और मद्बदेश और चत्विगड के, अंडिवाइड़ मद्बदेश के, 220 कथाकारों पर फोकस्ट है, और उसमें आलुचना कर्म भी बहुत सारा किया गया, ये समझने के लिए कि हमारी कथा परंपरा क्या है, और हमारी भाशा कैसे बदली है, और समय के साथ साथ भाशा का क्या रिष्टा है, और कथी किस तरह से बदला है, यह काम जब किया हमने कथा मत्रदेश में तो देश भर के लोग उसमें आये थे भारत बहुन में एकारक्रम हुआ था, सब ने कहा कि था आप बिहार क्यों नहीं करते और अब उत्रप्रदेश क्यों नहीं करते और आप बागी राजी क्यों नहीं करते तो फिर हमने मतला मुके उतना द्रश्टी रखता है, धने जया वर्मा का की आर्टिकल उसके अंदर है। तो यह अठारा खंडों का जो काम है, जम्मू कश्मीर से लेकर और केरल तक हिंदी में जो लोग वहां लिखते हैं, उन सब को शामिल किया गया। और यह अठारा खंडों का काम हमने किया, कथा देश और कथा मत्वदेश इसमें शामिल था। यह बढ़ते बढ़ते तीस पहती साल के अनुबह से हम इस जगह पर पहुंचे, कि हिंदी के सामने आज इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी और अवसर है, कि वह वैश्विक भाषा बन सकती है, बनी ही हुई है। और टेक्नलोजी ने अभी यह संभव किया है, फॉंट्स इस तरह के आ गए हैं जो पहले दिक्कत थी, कि हम अंतराश्टी कम्यूनिकेशन कर सकते हैं, तो प्रवासी भार्तियों को भी बड़े पामाने पर इसमें अब शामिल किया है, आज दिव्या जी हमारे बीच में है, लेकिन विश्वरंग का फिरम ने आयोजन किया, विश्वरंग एक ऐसी चीज थी जो देश में पहली बार हो रही थी, ऐसी चीज थी जो विश्वद्याले कोई पहली बार कर रहा था, और उसमें लगबग 35 देशों के 500 से अधिक कताकार, आर्टिकल, रशनकार, सारे लोग शामिल हुए, उसने एक तरह थे भुपाल में तो क्या देश भर में और विश्वरंग में एक तरह की धूम मचाई, और विश्वरंग 2019 को लोग आज भी याद करते हैं, उसके जो आउटपुट्स थे, उसके अधार पर हमें लगा, कि देखिये, हमारे यां विज्वान कता और प्रण किया था, कि हम विज्वान कता कोश निकालेंगे, आज इस विज्वान कता कोश का हम लोग विमोचन करने जा रहे हैं, तीन वर्षों का बड़ी पर्यूजना थी, मेवाली जी, शुगदेव प्रसाद और हमारे सभी मित्र उसमें शामिल थे, तो ये एक नया काम अब हमने किया है कि हम विज्वान कता कोश, बाल गीत का कोश और विश्व, कता विश्व तक भी हम लोग आगे जा रहे हैं, एक और बात यह है कि हमारे भूपाल के बहुत सारे मित्रे हाँ बैठे हैं, वो ये शिकायत करते थे, कि भाईताब आप सब विश्व में ही जाते करने वाले हैं, इस तरह इस्थानिकता से लेके वैश्विक तक वनमाली सजन पीट अब 30-35 देशों में काम कर रही है, अपने अपने देश के लगबग सभी राज्यों में उसके संपर्ख हैं, और हम चाहते हैं कि हम एक ऐसा अंदूलन बने जो कि भाषा, हिंदी भाषा का जो डोमेन हैं, उस पूरी डोमेन को समिठता हो, उसमें सहाइत्य भी हो, उसमें कलाएं भी हो, उसमें विज्ञान भी हो, और अन्य भाषाओं को भी इसमें इंटरक्टिविटी की जाएं. चार पत्रिकाओं का दिक्र नहीं करूंगा तो अन्याय हो जाएगा. सबसे पहली पुरानी पत्रिका है, इलेक्ट्रोनी की आपके लिए, आप सोचिए कि जब पत्रिकाओं का इतना संकट है, यह पत्रिका पिछले 30 साल से 35,000 प्रतियां निकलती है, और बच्चों तक जाती है, और अभी हाल में हमारे मित्र सुदीर सकते हैं और बाकी लोगों कुछ बताएंगे उसके बारे में, दूसरा वनमाली पत्रिका अभी शुरू हुई है, साहिती की पत्रिका है, दो-तीन अंग निकले हैं, लेकिन उसे भारी प्रतिसात मिल रहा है, और एक बड़ा काम वेश्विक संदर्ब में किया गया, लिलादर मंडलोई, विश्य रंग नामक पत्रिका को संचालित करते हैं, चार अंग उसके निकले हैं, जो पिंटिंग वाला अंग है, वो बहुत ही खुबसूरत था, अशोग भामिक सामने बैठे हैं, अशोग भामिक का उसमें बड़ा योगदान था, और ऐसे विविद विश्यों को जो वैश्विक संदर् लूप से निकल रही हैं. मितरों, अन्त में एक दो बाते कहके समाप्त करता हूं, जब हम लोग नबबे के दशक में कहानी पर बात करते थे, तो हम लोग तीन चनौतियों की बात करते थे, एक हम कहते थे कि समाजवाद का अधार समाप्त हो गया, जो वैचारी का अधार था लेकों के सामने, तो उसका अब क्या होगा? और एक वैक्यूम जैसा क्रियेट होता है, एक चनौति वो थी. दूसरी चनौति जो थी, वो भाशा की चनौति थी, क्योंकि भाशा को द्रश्य ने घेर लिया था, और भाशा को जिस तरह से टेक्नोजी यूज कर रही थी, जिस इसके बाद क्या शब्द की सत्ता बची रहेगी? क्या शब्द उस पर काम करेगा कि नहीं करेगा? यह एक तीन बड़ी चनौतियां थी, इन पर हम लोगों ने बहुत सारे गोश्टियां की रास्ते निकाले, अन्त में विनोशाही ने स्वपन और यतार्थ, स्वपन और फ अब बात जो है बिलकुल बदल गई, कोविट के आने के बाद और सेपियन्स नमक जो किताब है उसके आने के बाद, अब सवाल यह है कि क्या आदमी खुद बचा रहेगा कि नहीं बचा रहेगा? क्या बायो टेकलाजी और बायो इन्फरमेटिक्स को मिलकर ऐसे क्लोनिंग क की जाता की कि क्या नए आदनी के निर्मानी की कर लिया जाएगा? उस केस में कला, साहित्य और संस्किति का क्या होगा? यानि विमर्ष का लेवल एकदम बदल गया पिछले पांसा सालों में और मुझे लगता है कि आगामी समय में हमको यह सारी चनौतियों को भी देखना प चाहिए, तब ही हम एक संतुलित मनुष्य बना सकते हैं. तो इसी तरह का प्रयास वनमाली सजन पीट का है, मैंने तो अबक जादा लिया क्योंकि बहुत दिनों बाद कता सम्मान हो रहा है, पर सारी अफधारनाओं को इस पश्चिया, मैं एक बात पुना हमारे सभी अतिति और इनसे भी सुनेंगे, तो आपको बहुत मदा आएगा, मैं आप सब का भी बहुत स्वाकत करता हूँ. धन्यवाद. जैसा कि आपने बताया, वनमाली स्रियन पीट रविना टेगोर विश्विद्याले की एक सांस्कृति की काई है, जो अपनी स्थापना के साथ ही कुछ ऐसे कारियों को निश्पाजित करती रही है, जिससे इसकी महत्ता स्वाइम से आपने इशाड़ा किया, उसे मैं और खोल के बता देता हूँ. वनमाली स्रियन पीट दौरा प्रिकाशित चार पत्रिकाओं का आज लोकारपन किया जा रहा है. देखिए कि जिस दौर में बड़े बड़े घरानों की पत्रिकाओं बंद हो रही हैं, वनमाली स्रियन पीट साहीत संस्कृती की दो पत्रिकाओं वनमाली वविशोरंग का, कला की पत्रिका रंग संगवाद का, वह हिंदी में विज्ञान व तकनीक की पत्रिका, इलेक्ट्रोनिकी आपके लिए का लोकारपन करने जा रही है, मेरे तहीं बहुत बड़ी बात है, और इस पर तालियां तो बनती है, आईए सबसे पहले लोकारपिट करते हैं, लोक्तांत्रिक मुल्यों की समावेशी कथा पत्रिका वनमाली के अप्रय लंका, मैं आमंत्रित करता हूँ, इसके प्रधान संपादक स्री मुकेश वर्मा को, कि वे सम्मानित अथितियों से इसके ताजां का लोकारपन कराएं, पत्रिका के संड़क्षक हैं, स्री संतोष चोबे जी, आप से भी आग रहे हैं, कि आप भी आगे आएं, प्रधान संपादक हैं, मुकेश वर्मा जी, सहायक संपादक जोती रगुनसी हैं, और संपादक क क्या कहूं मैं, अब जितने हिंदी के संपादक हैं, सबसे युवा, सबसे ठीक्षन मेधा वाला, आप सब समझ गया होंगे कि मेरा इशाड़ा खुद के प्रती है, तो मैं अपने आपको अमंत्रित करता हूं, कुणाल सिंह का. आप लोग के किट में भी इसे रखा गया है, इसके ताजा अंग को रखा गया है, आप इसे किर्पया देखें, और मुझे सूचित करें कि कैसी पत्रिका है, मेरा प्यास कैसा है, दूसरी पत्रिका, इलक्ट्राणिक ही आपके लिए, जिसके बारे में संतोष चौवेजी ने बहुत कुछ बताया, इसे ऐसे फ्लैट तरीके से नहीं बताना चाहिए था, ऐसे बताना चाहिए था, कि आपको यह जानकर आश्यर होगा, कि हिंदी में एक पत्रिका है, जो पूरी तरह से विज्ञान और टक्नीकी लेखन के लिए समर्पित है, आपको यह जानकर आश्यर होगा, कि ऐसी पत्रिका मासिख है, आपको यह जानकर आश्यर होगा, कि ऐसी पत्रिका विगत पांच दस नहीं, बलकि उन्होंने 30 कहा, मैं सुधारते हुए कहूंगा कि विगत 34 वर्थों से निकल रही है यह कारिकिया है इलेक्टरानिकी आपके लिए कि संपादक डॉक्टर विनिता चौबे जी ने मैं आमंतित करता हूँ डॉक्टर विनिता चौबे जी को कि वे संपानित अतितियों से इसके ताजांग का लोकारपन कराएं इस पत्रिका के भी पधान संपादक स्वी संतोष चौबे जी है संपादक हैं डॉक्टर विनिता चौबे और सहाइक संपादक हैं मोहन सगोरिया जी आप सभी आग रहे कि करिपे हम आएं मंच पर सहाइक संपादक मोहन सगोरिया जी हैं रविंद्र जैनवा मनीश स्रिवास्तो जी भी हैं अब इसे यूँ कहें कि आपको यह जानकर भी आश्यर होना चाहिए कि इस पत्रिका कोराश्ट्री राजभासा शील्ड सम्मान से रामेश्वर गुरुस पुर्सकार से भरतेंदु पुर्सकार से वसारस्वत सम्मान से सम्मानित किया जा चुका है इलेक्ट्रोनिकी आपके लिए यह अंक आइंस्टीन पे है आप इसे जरूर देखें आपकी केट में या भी इसका अंक भी उपस्तित होगा तीसरी पत्रिका विश्वरंग हमारे यहां से साहित युम संस्कृति की त्रेमासिक पत्रिका विश्वरंग का प्रकाशन भी किया जाता है मैं आमतरित करता हूँ इसके संपादक स्री लेला धर्मडलोई जी को कि वे इसके ताजा अंग प्रवासी कथा सहित पिकेंद्रित है उसका लोकारपन सम्मानित अतितियों से कराएं इसके प्रधान संपादक स्री संतोष चौवे जी हैं संपादक लीला धरमडलोई जी हैं और सहाएक संपादक राकी गर्ग जी हैं आपसे भी आग रहे कि आप क्रिपमंच पुपसित हों विश्वरंग जी हो मुआइ मेंट होनादक स्सक्राप्प्सित हैं जी हुआराण क्रиज़ लाहे झस्तोष ली आएंस प्लाव चौत्वी पत्रिका रंग संगवाद रंग संगवाद टेगोर विश्वकलक केंद्र यों संस्कृति केंद्र की बहु प्रतिशित संस्कृतिक प्रत्रिका है पिछले ग्यारा साल से इसका निरंतन प्रकाशन हुआ है होता आ रहा है इसके संपादक स्री विने उपाध्या जी से आग्रह है कि वे आएं और सम्मानित अतितियों से इसका लोग कारवन कराएं प्रधान संपादक स्री संतो शोवे जी है संपादक विने उपाध्या जी है मैं आग्रह करता हूँ वनमाली श्रीयन पीट भोपाल के संयोजक स्री संजय सिंग्राठोर जी से कि आप भी इस उसर पर उपसित हों कि आप भी जी है पर योजना के स्थर पर वनमाली श्रीयन पीट ने जैसा कि राष्टी अध्यक्ष संतो शोवे जी ने बताया कि और विवाजित मद्यप्रदेश के कथाकारों का एक पोश्च छा खंडों में कथा मद्यप्रदेश नाम से प्रकाशित किया है इसके प्रधान संपादक स्री संतो शोवे वा संपादक हरी भटनागर थे हिंदी कथाकारों के व्रिहत गोश्च 18 खंडों में कथादेश का प्रकाशन किया है इसके प्रधान संपादक स्री संतो शोवे और संपादक मुकेश वर्मा जी थे और अब एक मुस्त दो कोश्चों का आज लोकारपन किया जाएगा भोपाल के प्रतिनिधी कथाकारों का संचेन जो चार खंडों में है कथा भोपाल जिसके प्रधान संपादक संतो शोवे जी और संपादक मुकेश वर्मा जी है उसका लोकारपन किया जाएगा सबसे पहले इसी के लोकारपन से शुरुवात करते है मैं आगर करता हूँ जोती रगोंसी जी से कथा भोपाल में साहय संपादक रही है चार खंडों में समायोजित कथा भोपाल जैसा कि 24 जी बता रहती कि इसमें 171 भोपाल के कथाकार शामिल है 171 नहीं 187 कथाकार शामिल है यह परियोजना हमारे लिए हम भोपाल वासियों के लिए खास है यह स्थानिक्ता का विश्वरंग है आपको यह जानकर आश्यर होगा कि कुल छह माह के रिकार्ड समय में इस परियोजना को संपन्न किया गया आप लोग अपनी हथेलियों के एक बड़ और कश्ट दें आप लोग होसला दे रहे हैं प्रदान संपादक संतोष चौवे को उनके निर्देशन और साममग्रिक संपादन के लिए संपादक मुकेश वर्मा को उनके संपादन कोशन के लिए और साममग्रिक संपादक जोती रगवनशी को उनकी मेहनत वलगन के लिए मंचस्त अतितियों से आग रहे कि विकताव भुपाल का लोकारपन करे विग्यान कथाकोश जिसके बारे में चौवे जी बता चुके है कथा भुपाल जो भुपाल वासियों के लिए खास था तो विग्यान कथाकोश हिंदी के लिए खास है विग्यान कथाओं का एक पूरा संसार है जिससे मुकेश धारा के लोग अब तक एक तरह से अपरचित है उसकी पूरी एक परमपरा है अपने आप में उतनी ही मजबूत और सम्रिद्ध है जितने की मुख्यधारा की अन्य विधाओं की परंपरा हिंदी में विज्ञान कताओं को लेकर इतने विशाल स्तर पर होने वाला या पहला काम और इसे संभव किया है प्रदान संपादक संतोष चौबे संपादक शुक्दियो प्रसाद वसहाइक संपादक मोहन सगोरिया जी ने आप इस तरही की हौशला अफजाई के लिए एक बार पुना तारिया बजाएं मंचस रचनकारों से अन्रोध है कि विज्ञान का थाकोष के च्छा खंडों का लोकारपन करें च्छा खंडों में विज्ञान का थाकोष संपादक शुकदेव प्रसाद जी प्रधान संपादक संतूष चौवे जी वा मोहन सगोरिया जी सहाइक संपादक आप से भी आग रहा है कि क्रिप्या मंच परुपसित हूँ ये हदरिश देख के तालिया तो बजाने का मन करता है ये लोकारपन चार पत्रिकाओं और दो कोशों का लोकारपन संपन्द हुआ